Hello friends, welcome to my channel Housefull Movies. आज जो मूवी आपको मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ वो 2002 की बेस्ट मूवीज़ में से एक है। So without wasting our time let's begin the movie. और हाँ फ्रेंड्स, इस मूवी को लास्ट तक देखना ना भूलिए क्योंकि मैं इस मूवी से जुड़े हुए कुछ अमेजिंग फैक्ट्स आपको लास्ट में बताऊंगी।
मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक लड़का दिखाया जाता है जिसका नाम जिमी होता है। उसके फ्रेंड्स उसे जिमी कह के भी बुलाते हैं। जिमी या फिर हम कह सकते हैं रैबिट, जिसकी लाइफ स्ट्रगल से काफ़ी भरी होती है। वो अपनी डेली की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए एक छोटे से गाड़ी के कारखाने में काम करता है। दिन भर वो गाड़ी के कारखानों में काम करता और रात में अपने फ्रेंड्स के साथ घूमता है। जिमी को रैप करने का काफ़ी शौक़ होता है, तो जिमी के जितने भी फ्रेंड्स होते हैं उनमें एक फ्रेंड होता है जिसका नाम फ्यूचर होता है, जो एक तरह का rap battle ऑर्गेनाइज़ करता है। rap battle एक तरह का रैप लोकल कंपटीशन होता है जिसमें वहाँ के लोकल लोग रैप करते हैं, कॉम्पिटिट करते हैं। फ्यूचर को पता होता है कि जिमी को रैप करना काफ़ी पसंद होता है, इसलिए फ्यूचर उसको एक रैप कंपटीशन में कॉम्पिटिट करने का एक मौका देता है। और जिमी भी इस बात को सुनकर काफ़ी खुश होता है और कंपटीशन के लिए तैयार हो जाता है। जिमी कंपटीशन के लिए जाता है। पहले दूसरा कॉम्पिटिटर रैप परफॉर्म करता है और उसके बाद जैसे ही जिमी की चांस आती है, जिमी एकदम से फ्रीज़ हो जाता है। गाइस, हमें इतना तो पता है कि जिमी की लाइफ काफ़ी स्ट्रगल से भरी हुई है। उसकी लाइफ में पर्सनल भी काफ़ी इश्यूज़ हैं। उसी पर्सनल इश्यूज़ में एक ये इशू भी होता है कि रिसेंटली अभी उसकी गर्लफ्रेंड से उसका ब्रेकअप हो गया होता है, जिसकी वजह से जिमी काफ़ी डिस्टर्ब हो जाता है और उसके मुंह से एक शब्द नहीं निकलता है। उसे समझ में नहीं आ रहा होता है कि वो क्या करे। स्टेज पे सभी उसका मजाक बना रहे होते हैं, सभी उसके ऊपर हंस रहे होते हैं। अभी अभी उसका ब्रेकअप हुआ है तो जिससे उसका कॉन्फिडेंस काफ़ी लूज़ हो जाता है। अब उसके पास ना रहने को घर है और ना और ना ही कोई अपना, क्योंकि वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ रहता था। अब जिमी को अपनी माँ के पास जाना ही होगा। चूँकि उसके डैड इस दुनिया में नहीं है तो अब उसकी माँ और एक उसकी छोटी बहन ही उसका एक सहारा है। जिमी अपनी माँ के पास जाता है, जो उसकी खुद के पास कोई जॉब नहीं होती है, जो खुद एक छोटे से घर में रह रही होती है। वो घर भी उससे काफ़ी जल्दी छिन जाने वाला था क्योंकि उसका रेंट काफ़ी मात्रा में ड्यू था। खैर, उसकी माँ जिमी को देखकर काफ़ी खुश होती है। जिमी की माँ एक आदमी के साथ रहती है जिसे जिमी बिल्कुल पसंद नहीं करता था। ये वही आदमी था जो कभी जिमी के साथ उसके कॉलेज में पढ़ता था।
वो आदमी भी जिमी को बिल्कुल पसंद नहीं करता है और वो उसे उस घर में रहने से मना करता है। इतने में दोनों में हाथापाई शुरू हो जाती है और अचानक से ही उसकी छोटी बहन जग जाती है। जिमी फिर अपनी छोटी बहन को लेकर अंदर चला जाता है और अपनी माँ से कहता है कि मैं ज़्यादा दिन नहीं, बस कुछ हफ्तों के लिए यहाँ रुकने वाला हूँ।
नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि जिमी का फ्रेंड विंक आया होता है।
जो उससे कहता है, यार तुझे कल रात को क्या हो गया था, तू तो एकदम से फ्रीज हो गया था, तुझे उस शेल्टर जाना ही नहीं चाहिए था। फ्रेंड्स, शेल्टर उस जगह का नाम है जहाँ पे रैप कंपटीशन होते हैं। वो उससे कहता है कि तुझे चिंता करने की कोई बात नहीं, मैं तेरे लिए गाना रिकॉर्ड करवाऊंगा, मैं तेरी परफॉर्मेंस अच्छे से अच्छा करवाने की कोशिश करूंगा, मेरी बहुत बड़ी जगह पहचान है, तू चिंता मत कर मेरे यार। इतने में जिमी की बस आ जाती है और जिमी विंक से कहता है कि हम इस बारे में बाद में बात करेंगे। वहाँ पहुंचकर जिमी कारखाने में काम करने लगता है और वो वहाँ पर डबल शिफ्ट की बात करता है क्योंकि उसे पैसे की सख्त ज़रूरत रहती है। पर चूँकि वो आज लेट से आया था इसलिए वहाँ का सुपरवाइज़र उस पर गुस्सा भी करता है और उसे साफ मना कर देता है।
काम के बाद जिमी वापस से अपने घर जाता है। वहाँ उसका फ्रेंड फ्यूचर आया हुआ होता है। फ्यूचर वही है जो rap battle होस्ट करता है और फ्यूचर उसे बताता है नेक्स्ट वीक फिर से एक rap battle होने वाली है और इस बार तू कोई गलती नहीं करेगा, तुझे अपना बेस्ट परफॉर्म करना पड़ेगा। जिमी कहता है नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, इस बार तो मैं कोई रैप परफॉर्म नहीं करने वाला क्योंकि मैं तुम लोगों जैसा नहीं परफॉर्म कर सकता। फ्यूचर कहता है नहीं मेरे फ्रेंड, एक बार तू परफॉर्म तो करके देख, उन लोगों ने तेरा गाना एक बार भी नहीं सुना, वो जब तेरा गाना सुनेंगे ना वो पागल हो जाएंगे। फ्रेंड्स, ये 1995 की बात है
जब 90% रैपर्स ब्लैक हुआ करते थे।
चूँकि जिमी का कलर काफ़ी फेयर होता है इसलिए सभी उसका मजाक उड़ाते हैं। वो समझते हैं कि जिमी रैप बिल्कुल परफॉर्म नहीं कर सकता।
जिमी को रैप परफॉर्म करना बहुत पसंद होता है। जिमी को रैप परफॉर्म करना इतना ज़्यादा पसंद होता है कि हर वक्त उसके पास एक डायरी और एक पेन होती है जिसमें वो अपनी सारी चीज़ें रिकॉर्ड करता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि जिमी रात में अपनी माँ की कार, जो उसकी माँ ने उसे बर्थडे गिफ्ट की थी, अपने फ्रेंड्स के साथ घूम रहा होता है और घूमते हुए वो एक ऐसी जगह पे पहुंचता है जहाँ पे कई सारे ग्रुप मौजूद होते हैं। वो ग्रुप आपस में ही रैप परफॉर्म कर रहे होते हैं। इतने में फ्यूचर उससे कहता है कि जिमी तुम भी अपना रैप परफॉर्म करो। तभी वहाँ पे एक ग्रुप आता है जिसका नाम होता है द फ्री वर्ल्ड। इस ग्रुप का ही एक लड़का ज़ोर से चिल्लाते हुए बोलता है कि मैं और पेपा डॉग इस rap battle के लिए तैयार हैं, है कोई जो हमसे मुकाबला कर सके? फ्रेंड्स, दरअसल पापा डॉग एक ऐसा शख्स होता है जो काफ़ी अच्छा रैपर होता है, काफ़ी अच्छा रैप परफॉर्म करता है। उससे रैप की दुनिया में जीतना काफ़ी ही मुश्किल होता है, इसीलिए वो इंसान जिमी की ओर पॉइंट आउट करके उसको फोर्स करता है और उसको पोक करता है कि तुम भी आकर rap battle में परफॉर्म करके दिखाओ। जिमी को वो लड़का इतना ज़्यादा पोक करता है कि जिमी को गुस्सा आ जाता है और जिमी उस पर हाथ उठा देता है, उस पर अटैक कर देता है। इतने में वहाँ पे मौजूद जितने भी ग्रुप होते हैं उनके बीच हाथापाई शुरू हो जाती है।
खैर, जैसे तैसे उनके बीच की लड़ाई बंद होती है और हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि जिमी और उसके फ्रेंड्स एक क्लब में गए हुए होते हैं। वहाँ जिमी की मुलाकात एक लड़की से होती है जिसका नाम एलेक्स होता है। ये लड़की वही होती है जिसका भाई जिमी के कारखाने में काम करता है और चूँकि उस लड़की ने जिमी को रैप करते हुए सुना है, इसलिए वो लड़की उससे काफ़ी इम्प्रेस हो जाती है। दोनों के बीच में फ्रेंडशिप हो जाती है और दोनों काफ़ी अच्छे फ्रेंड बन जाते हैं। जिमी और एलेक्स एक अच्छे फ्रेंड हो जाते हैं, इसलिए उनके फ्रेंड्स भी आपस में मिलकर काफ़ी पार्टीज़ करना, क्लब जाना स्टार्ट कर देते हैं। एक रात जब वो क्लब को जाते हैं तो उसी रात वो एक घर को आग लगा देते हैं। जिमी और उसके फ्रेंड्स इस घर को आग इसलिए लगाते थे क्योंकि ये एक पुराना खंडहर होता है, इसमें कई वारदातें होती हैं, इसमें कई रेप हो चुके होते हैं। जिमी इस बात से बेखबर होता है कि उसका घर भी इस घर के आस ही पास में है, फिर भी उसे इस बात से कोई मतलब नहीं होता है और वो और उसके फ्रेंड्स इस घर को जलाकर राख कर देते हैं। जिमी को एलेक्स धीरे-धीरे पसंद आने लगती है और एलेक्स भी जिमी को पसंद करती है। एलेक्स जिमी से कहती है कि तुम जब भी अपना नेक्स्ट डेमो दो तो मैं वहाँ पे होना चाहती हूँ क्योंकि मुझे तुम्हारी रैप परफॉर्मेंस बहुत अच्छी लगती है। इतने में ही एलेक्स वहाँ से चली जाती है। जिमी का फ्रेंड विंग, जिसने ये प्रॉमिस किया था कि वो फ्री में उसका डेमो रिकॉर्ड करवाएगा, उसको ये विश्वास होता है कि एक ना एक दिन वो अच्छा रैपर बनेगा। पर वहीं उसका फ्रेंड फ्यूचर जो उसको बताता है कि विंग झूठ बोल रहा है, तो उसके चक्कर में मत पड़। फ्यूचर उससे कहता है तो उसके चक्कर में मत पड़, वो सिर्फ और सिर्फ झूठ बोलता है और कुछ नहीं। जिमी अपने माम के घर जाता है। उसकी माँ काफ़ी परेशान होती है क्योंकि उन, उन्होंने काफ़ी दिनों से अपने घर का रेंट नहीं दिया होता है, तो इसलिए उसकी माँ जिमी से बताती है कि अगर हमने तीस दिन में अपने घर का किराया नहीं भरा तो हमसे ये घर भी छिन जाएगा। ये बात सुनते ही जिमी को काफ़ी गुस्सा आ जाता है और वो चिल्लाते हुए कहता है, आखिर ग्रेग क्यों नहीं इस घर का रेंट देता है, वो भी तो इस घर में रहता है ना। उसकी माँ उसे समझाते हुए बोलती है कि हम ग्रेग से पैसा नहीं ले सकते और फिर तुम चिंता मत करो, ग्रेग हमें जल्दी नए घर में शिफ्ट कर देगा। फ्रेंड्स, चूँकि ग्रेग का एक एक्सीडेंट हुआ होता है और उस एक्सीडेंट के थ्रू उसे इंश्योरेंस के पैसे मिलने वाले थे, जिसी की वजह से वो उसकी माँ उससे कहती है कि ग्रेग हमें एक नए घर में शिफ्ट कर देगा। ये ग्रेग वही होता है जो उसकी कॉलेज में पढ़ता था और अभी वो उसकी माँ का बॉयफ्रेंड हो चुका है। दरअसल उसकी माँ ग्रेग से पैसा इसलिए भी नहीं लेना चाहती थी क्योंकि उसे पता था कि अगर वो ग्रेग से पैसा लेगी तो उसका और उसके बॉयफ्रेंड का रिलेशन ख़राब हो सकता है। फ्रेंड्स, जिमी को कहीं ना कहीं ये तो लगता है कि उसने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया, इसलिए अपना दिमाग शांत करते हुए वो अपनी माँ को समझाता है कि विंक एक डील पे काम कर रहा है और शायद जल्दी उसे अपना डेमो रिकॉर्ड करने के लिए फ्री का एक स्टूडियो मिल सकता है।
और ये कह के जिमी वापस से अपनी काम पर चला जाता है। वहाँ पर जिमी की वही पुरानी गर्लफ्रेंड आ जाती है जिससे जिमी ने ब्रेकअप कर लिया था। उसकी वो गर्लफ्रेंड जिमी से पूछती है कि आखिर तुमने मेरे साथ ब्रेकअप क्यों किया? जिमी कहता है, मुझे नहीं पता, जब ब्रेकअप करना था हो चुका है। गुस्से से पागल वो कहती है कि उस दिन जब शेल्टर में तुम रैप परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे, तुम फ्रीज हो गए थे, तो सब तुम्हारा मजाक उड़ा रहे थे। जिमी कहता है, कौन कौन मेरा मजाक उड़ा रहा था? वो कहती है, सब तुम्हें लूज़र कह रहे थे। जिमी इतने में गुस्सा होकर कहता है, बकवास बंद करो और जाओ तुम यहाँ से। और जिमी की गर्लफ्रेंड वापस चली जाती है। दरअसल जिमी की लाइफ काफ़ी स्ट्रगल से भरी होती है। उसकी पर्सनल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ और फैमिली लाइफ काफ़ी बिखरी हुई होती है। उसकी लाइफ में काफ़ी टेंशन चल रही होती है। खैर, लंच टाइम में वो देखता है कि एक ग्रुप होता है जो एक गे का रैप गाकर मजाक बना रही होती है। ये देखकर जिमी भी उस ग्रुप को ज्वाइन करता है और रैप गाकर उन लोगों को हरा देता है जो लोग रैप गाकर उस गे का मजाक बना रहे होते हैं। और ये सब एलेक्स वहाँ से खड़े होकर देख रही थी, क्योंकि एलेक्स का भाई भी उसी फैक्ट्री में काम करता है। एलेक्स को जिमी की रैप परफॉर्मेंस काफ़ी पसंद आती है। जिमी देखता है कि एलेक्स भी वहाँ आई हुई होती है और उन दोनों के बीच में नज़दीकियाँ शुरू हो जाती हैं। वो दोनों एक दूसरे को प्यार करने लगते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि जिमी वापस से जब अपने घर जाता है तो वहाँ पर उसका फ्रेंड विंक और एलेक्स उसका वेट कर रहे होते हैं। विंक उसे बताता है कि यार मैंने तेरी मीटिंग एक नए प्रोड्यूसर से फिक्स कर दी है और अगर सब कुछ सही रहा तो जल्दी तेरा गाना एक नए स्टूडियो में रिकॉर्ड होगा और तू बहुत ही जल्द फेमस हो जाएगा। इतना कहकर विंक वहाँ से चला जाता है और इसके बाद जिमी एलेक्स से पूछता है कि तुम विंक को कैसे जानती हो, तुम दोनों एक दूसरे को कैसे जानते हो? इतने में एलेक्स कहती है कि जैसे विंक तुम्हारी मदद कर रहा है वैसे विंक मेरी भी मदद कर रहा है। वो मेरा एक नया पोर्टफोलियो तैयार करने में मेरी मदद करेगा। क्यों? क्योंकि उसके बहुत बड़े-बड़े कॉन्टैक्ट हैं। जिमी कहता है तुम्हें यहाँ पर नहीं आना चाहिए था, ये जगह सेफ़ नहीं है, ये जगह सही नहीं है और मैं भी यहाँ पे कुछ ही दिनों के लिए हूँ। एलेक्स कहती है अरे तुम्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हें शर्मिंदा होने की कोई ज़रूरत नहीं है, मेरे लिए तुम इम्पोर्टेंट हो, तुम्हारी ये जगह नहीं। इतने में एलेक्स वहाँ से चली जाती है और उसके बाद जिमी रात भर अपनी नई रिकॉर्डिंग जो उसे विंक के थ्रू मिलने वाली थी उसके लिए लिरिक्स लिखता है। और अगली सुबह जब जिमी सोकर उठता है तो वो देखता है कि उसकी माँ का लवर भी वहीं मौजूद होता है, जिसके हाथ में वो लेटर होता है जिसमें लिखा होता है कि अगर तीस दिनों के अंदर रेंट नहीं चुकाया तो हम सबको ये घर खाली करना पड़ेगा। ये पढ़कर ग्रेग को गुस्सा आ जाता है और वो उसकी माँ से बदतमीज़ी करने लगता है। वो उससे कहता है कि तुमने ज़रूरी नहीं समझा मुझे बताना, और उन दोनों के बीच में काफ़ी कहा सुनी होने लगती है। इतने में जिमी को काफ़ी गुस्सा आता है और वो ग्रैग के ऊपर हाथ उठा देता है। ग्रैग और जिमी के बीच काफ़ी हाथापाई शुरू हो जाती है, जिसमें जिमी ग्रैग के ऊपर काफ़ी हाथ उठाता है और मारता है, जिससे ग्रैग गुस्सा और नाराज़ होकर वहाँ से चला जाता है। ये सब देखकर उसकी माँ काफ़ी दुखी होती है, परेशान होती है। वो जिमी के ऊपर चिल्लाकर कहती है कि एक बार फिर से मैं अकेली रह गई, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, निकल जाओ तुम मेरे घर से। जिमी भी बाहर निकलकर स्टूडियो चला जाता है। का, वो काफ़ी गुस्से में होता है। स्टूडियो पहुंचकर वो देखता है कि विंक और एलेक्स के बीच में सेक्सुअल इंटरकोर्स हो रहा होता है। वो लोग एक दूसरे के साथ इंटीमेट हो रहे होते हैं। इस बात से जिमी को काफ़ी गुस्सा आता है और वो विंक को वहाँ पर काफ़ी मारता है। वो उसके ऊपर हाथ उठाता है और ये सब देखकर एलेक्स वहाँ से भाग जाती है। इसके बाद जब जिमी अपने घर पहुँचता है तो वहाँ पर वो देखता है कि विंक वहाँ पर पापा डॉग के ग्रुप के साथ मौजूद रहता है। पापा डॉग एक फेमस रैपर होता है। ये वही रैपर होता है जो एक बार rap battle में जीत चुका है और इसे अपने रैप पर काफ़ी घमंड भी रहता है। वो लोग जिमी को काफ़ी मारते हैं और पापा डॉग तो वहाँ पर उसको गन पॉइंट पर भी ले लेता है। इतने में विंक वहाँ पर आता है और कहता है, बस बस, इसके लिए इतना ही काफ़ी है। और वो लोग उसे वहीं छोड़कर चले जाते हैं। जिमी वहाँ पर अपने घर के बाहर बैठा होता है और इतने में वहाँ पर उसकी मॉम आती है। उसकी मॉम काफ़ी खुश दिखाई दे रही होती है। उसकी माँ उससे कहती है कि आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आज मैं बिंगो में जीत गई हूँ और मुझे पूरे बत्तीस सौ डॉलर मिले हुए हैं। अब हमें हमें इस, अपने इस घर को छोड़कर नहीं जाना पड़ेगा। जिमी की मॉम अब खुश है क्योंकि अब उनके पास कुछ पैसे हैं जिसकी वजह से उन्हें अपना घर छोड़कर कहीं नहीं जाना पड़ेगा। नेक्स्ट मॉर्निंग हम देखते हैं कि जिमी वापस से अपने फैक्ट्री जाता है और अपना काम शुरू कर देता है और वहाँ उसका सुपरवाइज़र आकर जिमी से पूछता है, क्या तुम्हें अभी भी डबल शिफ्ट की ज़रूरत है? जिमी कहता है, हाँ। दरअसल जिमी ने एक बार अपने सुपरवाइज़र से डबल शिफ्ट की बात की थी, ओवर टाइम की बात की थी, पर उस समय उसका सुपरवाइज़र ने उसे मना कर दिया था। लेकिन अब जिमी को एक्स्ट्रा काम मिल गया है। एक्स्ट्रा काम मतलब ज़्यादा पैसे। और आज पूरे एक हफ्ते हो चुके हैं और आज वो दिन है जहां पर शेल्टर में फिर से एक बार rap battle परफॉर्म की जाएगी। और इस बैटल के लिए जिमी के फ्रेंड फ्यूचर ने उसका नाम लिखवा दिया होता है। हालांकि जब फ्यूचर ने उसे इस कंपटीशन में कॉम्पिटिट करने के लिए कहा था तब जिमी ने उससे लड़ाई की थी, उसे मना कर दिया था। और आज जब जिमी को इस बैटल में परफॉर्म करना है तब आज जिमी को अपनी फैक्ट्री में ओवर टाइम करना है। तब वहीं पर एलेक्स आती है और एलेक्स जिमी से कहती है कि मैं हमेशा के लिए न्यूयॉर्क जा रही हूँ।
लेकिन मैं न्यूयॉर्क जाने से पहले तुम्हें एक बार रैप परफॉर्म करते हुए देखना चाहती हूँ, पर मुझे नहीं लगता कि तुम रैप परफॉर्म कर भी पाओगे, क्योंकि मुझे लगता है तुम किसी से डरते हो, तुम डरपोक हो। जिमी कहता है नहीं, मैं किसी से नहीं डरता हूँ। इसलिए जिमी अपने कोवर्कर से कहता है कि क्या तुम मेरा एक दिन के लिए काम संभाल सकते हो? जिमी का वर्कर कहता है हाँ ज़रूर, मैं तुम्हारा काम संभाल लूँगा। और जिमी द शेल्टर चला जाता है और वहाँ पर उसके फ्रेंड्स भी मिलते हैं। जिमी अपने फ्रेंड्स को बताता है कि मैं यहाँ पर रैप परफॉर्म करने के लिए आया हूँ, लेकिन उसके सारे फ्रेंड्स हैरान होते हैं क्योंकि पिछली बैटल में वो एक शब्द भी नहीं बोल पाया था, वो एकदम से फ्रीज़ हो गया था। लेकिन जिमी के सारे फ्रेंड्स काफ़ी खुश होते हैं और उसका साथ देते हैं। जिमी वहाँ पर फ्यूचर से भी मिलता है। फ्यूचर rap battle का होस्ट होता है। फ्यूचर जिमी से कहता है कि इस बार तुझे अच्छी परफॉर्मेंस देनी होगी, एकदम स्टेज पे रॉक परफॉर्मेंस देनी होगी। जिमी भी कहता है कि इस बार मैं अपना बेस्ट ट्राई करने की पूरी कोशिश करूँगा। इतने में ही बैटल वहाँ पे शुरू हो जाती है। जिमी की बैटल द फ्री वर्ल्ड के मेंबर से हो रही होती है और जिमी अपनी रैप परफॉर्मेंस में उस मेंबर के दो लोगों को हरा देता है। ये वही लोग होते हैं जिन्होंने एक बार जिमी को काफ़ी मारा था। और अब जिमी का मुकाबला पापा डॉग से होता है। पापा डॉग टॉस जीत जाता है, पर पापा पापा डॉग एक तरह का चैम्पियन होता है। रैप की परफॉर्मेंस में उससे कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। पापा डॉग जिमी को पहले रैप परफॉर्म करने का मौका देता है और इतने में ही फ्यूचर जिमी से कहता है, आज रात तुम्हें यहाँ पर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देनी होगी, मुझे पता है मेरे दोस्त तू ही जीतेगा। और फाइनली जिमी जब अपनी रैप परफॉर्मेंस स्टार्ट करता है तो वो अपनी लाइफ हिस्ट्री खोल कर रख देता है। वो बताता है कि कैसे उसकी लाइफ में क्या-क्या स्ट्रगल हुए, उसको किन-किन चीज़ों से गुजरना पड़ा, उनको कैसी-कैसी सिचुएशनों का सामना करना पड़ा। और साथ ही साथ वो पापा डॉग की भी रियलिटी को सामने लेकर आता है। वो सबको बताता है कि पापा डॉग कितना फेक इंसान है, वो बस लोगों का फ़ायदा उठाना जानता है। चूँकि जिमी एक सच्चा इंसान होता है, एक सच्चा रैपर होता है, इसलिए वहाँ की ऑडियंस उसका साथ देने लगती है। वो उसके साथ साथ गाना स्टार्ट कर देती है और उसका शो इतना पॉपुलर हो जाता है कि पापा डॉग का चांस ही नहीं आता। और जिमी का परफॉर्मेंस ख़त्म होने के बाद पापा डॉग के चांस आता है। जो कल जिमी की सिचुएशन हुआ करती थी, जो कल जिमी की सिचुएशन थी, वही आज पापा डॉग की हालत हो रखी है। पापा डॉग को समझ में नहीं आ रहा होता है कि ये सब क्या हो रहा है, वो भी एकदम से फ्रीज हो जाता है। पापा डॉग को उसे कंप्लीट करने में एक भी लाइन नहीं बोली जा रही होती है।
पापा डॉग, जिसे हम अभी तक चैम्पियन समझते थे, वो इस चैम्पियनशिप को हार जाता है और वहाँ का नया चैम्पियन, नया शो विनर जिमी होता है।
सो फ्रेंड्स, ये मूवी अब यहीं पे समाप्त हो जाती है। अब मैं आपको इस मूवी से जुड़े हुए कुछ फैक्ट्स बताऊंगी। इस मूवी ने 2002 में धमाल मचा दिया था। इसकी आईएमडीबी पे रेटिंग है 7.1 आउट ऑफ 10। रोटन टमाटो पे इट्स 75% फ्रेश। इसका मेटाक्रिटिक स्कोर है 77% और फ्रेंड्स 92% गूगल यूज़र्स ने इसे लाइक किया है। फ्रेंड्स, इस मूवी ने पाँच अवार्ड्स भी जीते हैं। उनमें से एक अवार्ड है द बेस्ट मूवी ऑफ 2002। अब हम इस मूवी के मेन कैरेक्टर की बात करते हैं जिसका नाम Eminem है। फ्रेंड्स, ये मूवी उन्हीं के लाइफ के रियल स्ट्रगल से दिखाती है। दरअसल 8 Mile एक जगह का नाम है जो यूएसए में है, वहाँ पर वो Eminem का घर था। फ्रेंड्स, ये मूवी हमें ये सिखाती है कि लाइफ में हमारी कैसी भी सिचुएशन हो, हमें हार नहीं माननी चाहिए, एंड तक हमें स्ट्रगल करते रहना चाहिए। Thank you for watching movie.